सो गाइस, पिछले लेक्चर में हमने देखा था किसी भी स्ट्रक्चर या फ्रेम के लिए या किसी भी बॉडी के लिए जो भी हम लोग Degree of Freedom निकालते थे उसका एक फार्मूला होता था F is equal to three L minus one minus two J minus H. तो इसी के माध्यम से हम पूरा देखेंगे कि Degree of Freedom आखिर होती क्या है। इसके बेस पे आपको दो तीन न्यूमेरिकल भी सॉल्व कराएंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम रहे या सेमेस्टर एग्जाम रहे, हर जगह क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। उसके पहले आपका कंडीशन फॉर काइनेमेटिक चेन, जो काइनेमेटिक चेन होती है उसके लिए एक फार्मूला हमने आपको बताया था L equal to two P minus four, जहाँ पे एल जो होता है वह नंबर ऑफ लिंक्स होता था, P equal to number of pairs and N J equal to number of joints होता था। तो इसके लिए फार्मूला आपका एक और होता था L equal to two by three J plus two. तो इसमें अगर L H S equal to R H S हो जाता था तो उसे हम काइनेमेटिक कंस्ट्रेंट चेन के नाम से जानते थे। अगर L H S is greater than R H S होता था तो जो बनकर आता था बॉडी उसे हम फ्रेम या स्ट्रक्चर नाम से जानते थे। यहीं पर अगर एल एच एस जो है आर एच एस से छोटा हो जाता था तो उसको हम अनकंस्ट्रेंट चेन के नाम से जानते थे। तो ये आपका कंडीशन होता था किसी भी काइनेमेटिक चेन को बताने के लिए। अगर आपसे कोई पूछ लेता है, कोई फिगर बनाकर दे देता है सामने किसी भी स्ट्रक्चर का और पूछ लेता है कि बताइए कौन सा स्ट्रक्चर है, ये फ्रेम है या अनकंस्ट्रेंट चेन है या काइनेमेटिक कंस्ट्रेंट चेन है, तो आप इस फार्मूले पर रखकर निकाल लेते थे। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वह है आपका Degree of Freedom, जिसे आप DOF भी बोलते हैं, Degree of Freedom, इसको हम निकालेंगे। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा हमने डिस्कस किया था पिछले वाले लेक्चर्स में, आप लोग वहाँ देख लीजिएगा। पहले यहाँ पर चलिए देखते हैं Degree of Freedom आपका होता क्या है। देखिए, जो Degree of Freedom होता है वह आपका बेसिकली किसी भी सिस्टम का जो मोशन होता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए उसके जो कोऑर्डिनेट के मोशन की संख्याएं होती हैं उसी को हम Degree of Freedom के माध्यम से जानते हैं। जैसे कि यहाँ पर थ्री कोऑर्डिनेट्स बनाए गए हैं, एक आपका एक्स है, दूसरा आपका यहाँ पर वाई है, तीसरा आपका जेड है। ठीक है, तो इसमें किसी भी प्लेन पे अगर कोई भी बॉडी रखी हुई है, ठीक, इसमें किसी भी प्लेन में अगर मान लीजिए वाई एक्स प्लेन या जेड एक्स प्लेन या वाई जेड प्लेन में कोई एक बॉडी रखी हुई है तो वह कितने प्रकार से मोशन कर सकती है। ठीक, तो जो उसका न्यूनतम होता है, सबसे न्यूनतम मोशन जो होता है उसी को हम निकालते हैं और जो निकल कर आता है वही आपका Degree of Freedom कहलाता है। तो इसको हम समझते हैं। अगर इसको डिफाइन करना रहे तो आप इसको कह दीजिएगा कि किसी भी सिस्टम की मोशन को व्यक्त करने के लिए आवश्यक न्यूनतम कोऑर्डिनेट की संख्या को ही हम Degree of Freedom के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो इसमें देख लीजिए, इस फिगर में एक्स वाई प्लेन में आपका एक क्यूब रखा हुआ है। अब इसमें आप देख लीजिए किस डायरेक्शन में किस किस साइड यह मोशन कर सकता है।
देखिए अगर एक्स डायरेक्शन की बात करें तो आपका यह जो है ट्रांसलेट कर सकता है, मतलब एक बार एक्स के डायरेक्शन में जाएगा पॉजिटिव साइड में, ठीक, और दोबारा यह ट्रांसलेट होकर निगेटिव साइड में आएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आपका वाई डायरेक्शन में ऊपर जाएगा तो आपका पॉजिटिव होगा, नीचे आएगा तो आपका निगेटिव होगा। इसी प्रकार से जेड में भी बात करें तो जेड में देखिए आपके दो कंडीशन होते हैं। फर्स्ट आपका होता है कि आप ऊपर प्लस माइनस होता है और नीचे आपका पहले माइनस और प्लस होता है, मतलब आपका एक कंडीशन यहाँ हो गया, एक कंडीशन यहाँ हो गया और एक कंडीशन आपका यहाँ हो गया, ठीक है। इस प्रकार से आप यहाँ पर कह सकते हैं कि तीन जो है इसमें आपके ट्रांसलेट मोशन होते हैं, या आप जिसे बोल सकते हैं रेसिप्रोकेटिंग मोशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्लेन में आपका कोई क्यूब रखा गया है या कोई बॉडी रखी हुई है जो आपका तीन मोशन कर रही है, जो कि तीन ट्रांसलेशन मोशन हो रही है, जो कि अबाउट आपके एक्स वाई प्लेन के है, ठीक, वाई जेड प्लेन के है और जेड एक्स प्लेन के है, ठीक। तो आपका इसमें कितना हो गया, इसमें आपका तीन ट्रांसलेटिंग मोशन हो गया जो कि एक्स वाई जेड एक्सिस के सापेक्ष में हो रहा है, ठीक है। अब देखिए ये जो बॉडी थी आपकी इधर भी आ सकती थी, उधर भी जा सकती थी, या आपके ऊपर भी जा सकती है, नीचे भी जा सकती है, या आपका लेफ्ट में भी जा सकती है, राइट में भी जा सकती है, या आपका जेड एक्सिस में भी रेसिप्रोकेट कर सकती है, ठीक। लेकिन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह जो बॉडी है वह पूरी तरह से स्वतंत्र है। यह रेसिप्रोकेट तो कर रही है, ट्रांसलेट तो यह कर रही है, बट यह आपका यह रोटेट भी करेगी। देखिए जैसे क्या है, यह आपका क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों डायरेक्शन में रोटेट कर सकती है। इसी प्रकार से इधर से भी अगर हम देखें वाई सापेक्ष में तो इसमें भी आपका क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर सकती है। इसी प्रकार से अगर हम जेड की बात करें तो यह जेड एक्सिस पर भी एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज आपका रोटेट कर सकती है। तो आपने यहाँ पर देखा कि जो आपका तीन हो रहा था, तीन मोशन जो आपका था वह आपका कैसा था, वह आपका ट्रांसलेटरी मोशन हो रहा था। कैसा? ट्रांसलेटरी मोशन आपका इसमें हो रहा था। और तीन जो इसमें है आपका वह रोटेटिंग मोशन है। कैसा? जो तीन है आपका वह रोटेटिंग मोशन है। इस प्रकार से इसमें टोटल जो मोशन हो गए, टोटल जो गति करने की संख्या हो गई वह आपकी छः हो गई। तो इस बेस पे आप कह सकते हैं कि जो बॉडी आपके यहाँ पर रखी हुई है इसकी जो Degree of Freedom निकल कर आएगी वह आपकी छः हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? छः आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप जब फिगर देखेंगे, क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, उसके लिए एक फार्मूला निकाला जाएगा, जो आपका Kutz Back's Equation दिया गया था वह फार्मूला यूज किया जाएगा, जिसके माध्यम से आप आसानी से हार्ड से भी हार्ड न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। वहाँ पर आपको कोई भी एक्सिस बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ पर बस एक्सिस बनाकर आपको समझाया गया है कि Degree of Freedom आखिर आपकी होती क्या है।
इसमें चलिए हम देखते हैं और आगे कुछ इम्पोर्टेंट इसमें है जिसको समझना है, उसके बाद आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब जब भी आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे इसके पहले आपको कुछ टाइप्स ऑफ जॉइंट के बारे में जानना पड़ेगा, जो कि हम बहुत पहले जो लेक्चर्स हुए हैं उन सब में बता चुके हैं। जैसे कि आपका इसमें दे दिया जाएगा बाइनरी जॉइंट के बारे में, ठीक, टर्नरी जॉइंट के बारे में और क्वाटरनरी जॉइंट के बारे में। तो जब भी आप अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन में अगर आप यहाँ पे अगर हम मान लीजिए या एक फिगर बना रहे हैं, इसको ध्यान से सुनिए देखिए, अगर हम इसको बना दिए हैं यहाँ पे, मान लीजिए इसको हम यहाँ पे बना दिए हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बहुत सारे जॉइंट्स आ रहे हैं, कहीं पे टर्नरी आ रहा है, कहीं पे क्वाटरनरी आ रहा है, कहीं पे आपका बाइनरी जॉइंट आ रहा है, ठीक है। तो आपको जो जॉइंट्स हैं उन सबको जानना पड़ेगा। जैसे कि आपको ये ध्यान देना है कि जो आपका बाइनरी जॉइंट होता है वो क्या होता है। तो हमने आपको पढ़ाया था पिछले कुछ लेक्चर्स में कि जो आपका बाइनरी जॉइंट होता है इसमें दो लिंक्स आपस में कनेक्ट होते हैं। जैसे कि आपका देखिए यहाँ पे फर्स्ट लिंक ये आपका हो गया, सेकंड लिंक आपका ये हो गया, ठीक है। तो आप यहाँ जो ऊपर फिगर में देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका बाइनरी ज्वाइंट है, ठीक है। इसी प्रकार से हमने आपको बताया था टर्नरी ज्वाइंट के बारे में। किसके बारे में? टर्नरी ज्वाइंट के बारे में भी आपको हमने पहले से बता रखा है। तो टर्नरी ज्वाइंट क्या होता था? टर्नरी ज्वाइंट ये होता था कि जो भी ज्वाइंट्स आपके होते थे उसमें तीन और ज्वाइंट्स आप आपस में जोड़ सकें, ठीक है। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ठीक है। इसके बाद आपका एक हमने और बताया था क्वाटरनरी ज्वाइंट के बारे में। किसके बारे में बताया था आपको? हमने बताया था क्वाटरनरी ज्वाइंट्स के बारे में। तो क्वाटरनरी ज्वाइंट्स क्या होता था? इसमें होता था जब आपके फोर लिंक आपस में जोड़े जा सकते हैं, ठीक है। तो आप वन टू थ्री फोर, ठीक है, वन टू थ्री फोर, इसके माध्यम से चार लिंक को और आपस में आप ज्वाइंट कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए क्वेश्चन में यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे आपका टर्नरी हो रहा है, कैसे? क्योंकि एक लिंक, दो लिंक, तीन लिंक आपस में जुड़े हैं तो आपका टर्नरी हो रहा है। अब इस टाइप के न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आके, उसके पहले ये सब देख लीजिए, बेसिक समझ लीजिए, उसके बाद न्यूमेरिकल हम सॉल्व आगे कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपसे यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका क्या हो जा रहा है, यहाँ पे आपका टर्नरी ज्वाइंट हो रहा है। तो आप टर्नरी ज्वाइंट को इतना लिखेंगे। तो ये सब हमने आपको बताया था कि जो एक टर्नरी ज्वाइंट होता है वह आपके बराबर होता है दो बाइनरी ज्वाइंट के, ठीक है। और आपको हमने बताया था जो एक क्वाटरनरी ज्वाइंट होता है वह आपके बराबर होता है तीन बाइनरी ज्वाइंट के। किसके? तीन बाइनरी ज्वाइंट के, ठीक। और यहीं पे आपको हमने ये भी बताया था कि जो दो लिंक होता है, जो आपके दो लिंक होते हैं या टू या आपके दो ज्वाइंट जो होते हैं वो बराबर होता है एक बाइनरी ज्वाइंट के, एक binary joint equal to two joint या टू लिंक, ठीक है। तो ये सब बेसिक आपको पता रहना चाहिए, तभी आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ये सब हम आपको पहले भी बता चुके हैं और थियरी भी पहले से लिखा चुके हैं।
तो किसी भी बॉडी का अगर आपको Degree of Freedom ज्ञात करना रहे तो आप उसके लिए यूज करते हैं Kutz Back's Equation का। किसका? Kutz Back's Equation. इसको, इस इक्वेशन का आप लोग यूज करेंगे, इसके माध्यम से आप निकालेंगे कि कोई भी बॉडी वह स्ट्रक्चर है या आपके वह फ्रेम है या आपके पास सुपर स्ट्रक्चर है या, या वह आपका अनकॉन्स्टेंट चेन है। ठीक है, तो जो आपका फार्मूला होता है वह होता है F is equal to three L minus one minus two J minus H. यह आपका फार्मूला होता है, इसको एकदम ध्यान से रख याद कर लीजिएगा। और यहीं पर हम आपको एक Loop Method भी बताएंगे जिसके माध्यम से आप लोग आसानी से कोई भी न्यूमेरिकल रहे, कितना भी हार्ड रहे, उसको बहुत ही सिंपल तरीके से आप सॉल्व करेंगे। इस इक्वेशन में अगर हम बात करें कैपिटल एफ की, तो कैपिटल एफ को हम जानते हैं Degree of Freedom के नाम से। कैपिटल एफ जो है वो आपका Degree of Freedom है। एल जो है आपका इसमें, एल जो है आपका वह नंबर ऑफ लिंक है। एल जो है आपका वह नंबर ऑफ लिंक है। यहीं पे अगर हम बात करें जे के, तो जे जो है वह आपका लोअर पेयर है, या इसे आप नंबर ऑफ जॉइंट्स के नाम से भी जानते हैं। इसे आप लोअर पेयर भी बोलते हैं या यह आपका नंबर ऑफ जॉइंट के नाम से भी जाना जाता है। अगर यहाँ पर अगर हम आपके एच की बात करें तो एच आपका है वह आपका हायर पेयर है। जो एच है आपका वह आपका हायर पेयर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इतने सारे इसमें जो कुछ भी है आपको बता दिए। एफ एल जे एच इन सबको ध्यान में रखिएगा कि कब कौन सा यूज करना है। और अभी हम आपको जब न्यूमेरिकल कराएंगे तो गिन गिन कर बताएंगे कि कितने जॉइंट्स हैं, कितने लिंक्स हैं और कितने हायर पेयर हैं, लोअर पेयर हैं और इसकी Degree of Freedom क्या होगी। तो जब वह Degree of Freedom निकल कर आएगा तो आपका स्ट्रक्चर होगा या कौन सा चेन होगा, ये सब अभी हम आपको आगे बताते हैं। यहीं पर ध्यान दे दीजिए, अगर आपके Degree of Freedom एफ की वैल्यू अगर आपकी जीरो आती है तो जब अगर एफ की वैल्यू जीरो आ जाएगी तो आप कहेंगे कि जो भी आपका शेप बनेगा वह या तो फ्रेम बनेगा या आप उसे स्ट्रक्चर नाम से जानेंगे। उसे आप क्या बोलेंगे, फ्रेम या स्ट्रक्चर नाम से जानेंगे। अगर यहीं पर एफ की वैल्यू मान लीजिए Degree of Freedom की वैल्यू वन आ जाती है तो वह आपकी एक प्रकार की काइनेमेटिक चेन होगी। क्या होगी? वह आपकी एक प्रकार की काइनेमेटिक चेन होगी। यहीं पर अगर आपकी एफ की वैल्यू मान लीजिए माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन ऐसे ऐसे इन्फिनिट तक जाती है तो उसको हम बोलते हैं सुपर स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं? Super structure. तो जब आपके कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है किसी भी बॉडी का दे देगा, कहेगा इसका Degree of Freedom आप निकालिए और आप बताइए कि वह किस टाइप का शेप है, वह आपका सुपर स्ट्रक्चर है, काइनेमेटिक चेन है या ओनली स्ट्रक्चर है या आपका अनकंस्ट्रेंट चेन है। तो ये सब की पॉइंट्स हैं, ये सब आपके मोस्ट इम्पोर्टेंस हैं, इन सबको आप जरूर पढ़िएगा। आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर यहीं पर एफ की वैल्यू पॉजिटिव में टू थ्री फोर इतना आती है तो यह आपका कहा जाता है अनकॉन्स्ट्रेंट चेन। क्या होता है यह आपका, क्या होता है यह आपका अनकॉन्स्ट्रेंट चेन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इन सभी बातों को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए, याद कर लीजिएगा, कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, आपसे यह क्वेश्चन पूछा जाता है। और ध्यान दीजिए यहीं पे अगर f इक्वल टू आपका वन आया है तो उसे हम लोअर पेयर के नाम से भी जानते हैं। अगर पेयर में बात करेगा तो आप कहेंगे कि हाँ यह लोअर पेयर होता है। अगर कहीं पर ओनली पेयर के मैटर में पूछता है, अगर f इक्वल टू टू दे दिया है तो उसको हम हायर पेयर के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? हायर पेयर के नाम से जानते हैं। तो ये सब की पॉइंट्स हैं, इन सबको पढ़ लीजिएगा। अगर सिंपली शेप के रूप में पूछता है तो आप f इक्वल टू टू थ्री फोर जो है आपका अनकंस्ट्रेंट चेन होगा। अगर पेयर के फॉर्म में पूछता है कि f इक्वल टू टू आ गया तो वो क्या होगा, तो वह आपका हायर पेयर के नाम से जाना जाता है। ओके, यहीं पर कुछ और बातें हैं जैसे कि two D plane, three D plane के लिए Degree of Freedom कितना होता है, तो उसको भी कहीं पर नोट डाउन कर लीजिएगा कि अगर आपका थ्री डी प्लेन है तो उसका जो Degree of Freedom होता है वह अच्छा होता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। अगर आपका degree of freedom two D space में निकाल रहे हैं टू डी डायग्राम बना के, तो उसका जो Degree of Freedom होता है तीन होता है। ठीक है, और जो छह होते हैं इसमें आपको मैंने बताया था अभी ऊपर जब फिगर बनाया था, इसमें आपका तीन ट्रांसलेशन मोशन होता है प्लस इसमें आपका तीन रोटेटिंग मोशन होता है, रोटेशन। ठीक है, इसमें जो टू डी होता है इसमें आपका दो ट्रांसलेशन मोशन होता है और आपका इसमें वन रोटेशन मोशन होता है। ठीक है, दो ट्रांसलेशन वन रोटेशन। ओके, तो इन सब को आप लोग जरूर पढ़िएगा, ये सब आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए हम थोड़ा अब आगे हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन की बात करते हैं, किस प्रकार से आप लोग अपना न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो ये सब की पॉइंट्स थे जिसे आपको पढ़ना है, आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। अगर सेमेस्टर एग्जाम ही निकालना है तो उसके लिए भी काफ़ी है, अगर आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी बैठना है तो उसके लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़िएगा आप इन सब टॉपिक्स को जरूर। ओके, चलिए हम आगे देखते हैं न्यूमेरिकल क्वेश्चन को। जैसे कि देखिए यहाँ पर आपको एक फिगर दिख रहा होगा, इसको हम मान लीजिए नाम दे देते हैं ए बी और सी, इसको हमने यहाँ पे नाम दे दिया, ठीक है। इसका ये जो पार्ट है ये आपका क्या है, ये आपका एक फिक्स लिंक है, ठीक है। इसको हमने क्या कर दिया, इसको हमने फिक्स कर दिया। अब देखिए कह रहा है कि इसके आपको Degree of Freedom ज्ञात करना है। कह रहा है क्वेश्चन में कि इसके आप लोग Degree of Freedom ज्ञात कीजिए कितना होगा। तो Degree of Freedom ज्ञात करने के लिए हमने आपको अभी Kutz Back's Equation के बारे में बताया था, जो कि आपका होता है F is equal to three L minus one minus two J minus H. क्या होता है, L minus one minus two J minus H, यह आपका फार्मूला होता है। इस पे रख के आपको याद करना है, ठीक है। इसके माध्यम से आप इसके Degree of Freedom निकालेंगे। तो उसके पहले सबसे पहले आपको इसमें लिंक पता करना पड़ेगा। तो आप देख पा रहे होंगे यह आपकी फर्स्ट लिंक हो गई, या आपकी सेकंड लिंक हो गई, या आपकी थर्ड लिंक हो गई। तो इसमें नंबर ऑफ लिंक्स कितने हो गए, ठीक है, नंबर ऑफ लिंक आपके इसमें कितने हो गए, तीन हो गए। नंबर ऑफ लिंक आपके इसमें तीन हो गए। और इसमें बात कर रहा है जे की, तो नंबर ऑफ जॉइंट्स या इसे आप लोअर पेयर भी मानते हैं, लेकिन सिंपल तौर पे याद करना चाहते हैं आप कह दीजिए ज्वाइंट सीधे तौर पे। तो जॉइंट्स इसमें आपके कितने हैं, नंबर ऑफ जॉइंट आपके इसमें कितने हैं, आप देख पा रहे होंगे एक ज्वाइंट यहाँ पे है, एक ज्वाइंट आपका यहाँ पर है, एक ज्वाइंट आपका यहाँ पर है, ठीक है। तो इसमें ज्वाइंट्स की संख्या भी आपकी कितनी हो गई, तीन हो गई। हायर पेयर तो इसमें है नहीं, कहीं पे पॉइंट कांटेक्ट हो नहीं रहा है, तो आपका जो एच की वैल्यू आपकी आ गई है, एच की जो वैल्यू आ गई वो आपकी जीरो हो गई। अब इन सभी वैल्यूज को इस इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर लीजिए, तो एफ इक्वल टू आपका क्या आएगा, थ्री, एल की value three minus one minus two into J की वैल्यू थ्री माइनस जीरो, ठीक है। यहाँ पे करेंगे तो three into two minus two into three, तो आपका यहाँ क्या आ गया जीरो, अर्थात इसकी जो Degree of Freedom आई है वो आपकी जीरो आ गई है। तो अभी ऊपर हमने आपको इसके लिए कंडीशन बताया था कि जब भी एफ की वैल्यू अर्थात Degree of Freedom की वैल्यू जीरो आएगी तो आप उसे क्या बोलेंगे, आप उसको नाम देंगे स्ट्रक्चर या फ्रेम। क्या कहेंगे, स्ट्रक्चर और फ्रेम बोलेंगे। वह आपका जो रहेगा वो आपका स्ट्रक्चर या फ्रेम बनेगा। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको आप लोग जरूर पढ़िएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो आपका एक मेथड यह हो गया कि आप Kutz Back's Equation लगा के सिंपल तौर पे सॉल्व कर लिए, लेकिन इससे एक सिंपल तरीका आप और जान सकते हैं, वो तरीका आपका है Loop Method. यहाँ पर हम ऊपर थोड़ा आपको बताना चाहेंगे थोड़ा सा Loop Method के बारे में। थोड़ा सा आप Loop Method के माध्यम से कैसे आप Degree of Freedom ज्ञात करेंगे उसको बताते हैं। देखिए Loop Method जो होता है इसका फार्मूला आपका निकल कर आता है F is equal to L minus two N plus one. क्या होता है? F equal to L minus two N plus one. यह आपका लूप मेथड का एक फार्मूला होता है जिसके माध्यम से आप लोग Degree of Freedom ज्ञात करते हैं। लेकिन देखिए लूप मेथड जो होता है वह आपका हर जगह अप्लाई नहीं होता है। इसके लिए दो कंडीशन बताई गई हैं। फर्स्ट कंडीशन कहता है कि यह केवल वहां पर यूज होता है जहां पर ओनली टर्निंग पेयर हो। यह केवल आपका वहां पर यूज किया जाता है जहां पर आपका केवल टर्निंग पेयर होता है, ठीक है। यह केवल वहां पर यूज होता है जहां पर आपका ओनली टर्निंग पेयर का यूज हो रहा होता है, ठीक है। यह जो होता है सेकंड कंडीशन आपको यह याद करना है कि टर्निंग पेयर के अलावा इसे हम कहाँ और यूज कर सकते हैं। तो मान लीजिए टर्निंग पेयर में आपने यूज कर लिया, ठीक है, और इसका यूज कहाँ नहीं होता है। इसका यूज आप लोग हायर पेयर, जहां पर अगर आपका हायर पेयर आए, हायर पेयर या आपका स्लाइडिंग पेयर, हायर पेयर या स्लाइडिंग पेयर जहां पर भी हो रहा हो वहां पर हम इसका यूज नहीं करते हैं, ठीक है। जो लूप मेथड होता है इसका यूज हम ओनली खासतौर पर टर्निंग पेयर के लिए ही करते हैं, जहां पे अगर किसी भी बॉडी में अगर हायर पेयर या स्लाइडिंग पेयर हो रहा है तो वहां पर आप लूप मेथड का यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो एन हो जाता है, आप एन को जानते हैं नंबर ऑफ लूप, किस नाम से जानते हैं? नंबर ऑफ लूप से। और बाकी जो एल है वह नंबर ऑफ लिंक है, एफ जो है वह Degree of Freedom है, ठीक है। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की, जो क्वेश्चन आपको हमने यहाँ नीचे बताया है उसी को अगर हम सॉल्व करें तो इसमें देख पा रहे होंगे आप, इसी क्वेश्चन को हम लेके सॉल्व कर रहे हैं इस मेथड से, आप देख पा रहे होंगे इसमें जो लिंक की वैल्यू है वह आपकी तीन दी हुई है, इसमें लिंक की वैल्यू आपकी तीन दी हुई है पहले से ही। एन जो है आपको नंबर ऑफ लूप जो है वह ज्ञात करना है, तभी तो आपका Degree of Freedom निकलेगा। तो लूप का मतलब होता है जो भी खाली जगह रहे, सभी जॉइंट्स के बीच में जो खाली जगह होती है वहां पर आप लोग एक गोला बना देते हैं और कहते हैं यही आपका लूप है। तो देख पा रहे होंगे आप तीनों लिंक के बीच में केवल एक ही जगह खाली जगह है, तो अर्थात n की वैल्यू आपकी वन हो जाएगी। अब आप लोग इस फार्मूले में पुट करेंगे, f इक्वल टू एल की वैल्यू थ्री है माइनस टू इंटू एन की वैल्यू वन है प्लस वन करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे three minus three equal to zero, अर्थात f की वैल्यू इस मेथड से भी जीरो आ गई। आप कहेंगे कि यह जो है आपका फ्रेम या स्ट्रक्चर शेप का है। ओके, तो आप लूप मेथड के माध्यम से भी सिंपल तौर पे सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो सब मेथड आपको हमने बता दिया क्या होता है क्या नहीं होता है। अब हम आगे चलिए बात करते हैं थोड़ा एक दो और न्यूमेरिकल की, जिसे आप सॉल्व कीजिएगा और अपने एग्जाम में अच्छा परफॉर्म जरूर कीजिएगा। ओके, इसके पहले हम बता दें, जितने भी स्टूडेंट अभी तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किए हैं, सभी स्टूडेंट एप्लीकेशन डाउनलोड जरूर कर लें। एग्जाम आपके नज़दीक हैं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज जल्द ही आपको प्रोवाइड होने वाली है। साथ ही साथ हम जो आपको मैराथन क्लास देते हैं वो भी जल्दी अवेलेबल होने वाला है। यूट्यूब पर भी कुछ सब्जेक्ट का अवेलेबल कराया जाएगा फ्री में, और कुछ सब्जेक्ट हैं जो आपको एप्लीकेशन पर ही दिए जाएंगे। तो एप्लीकेशन डाउनलोड करके अपने दोस्तों के पास भी शेयर आप लोग जरूर कीजिए। वहाँ पे नोट्स ऑलरेडी उपलब्ध हो चुके हैं, आप लोग नोट्स भी परचेज करके अपनी स्टडी शुरू कर दीजिए। बहुत ही कम प्राइस में आपको नोट्स दिए जा रहे हैं। चलिए हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन कह रहा है कि इसमें आपको सबसे पहले इसके Degree of Freedom ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करना है? इसका आपको Degree of Freedom ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे? सबसे जरूरी तो यही है कि आप लोग ज्ञात कैसे करेंगे। चलिए हम देखते हैं। पहले हम इसको Kutz Back's Equation के माध्यम से सॉल्व करते हैं। तो F इक्वल टू क्या होता है? जो आपका फार्मूला होता था वह होता था F equal to three L minus one minus two J minus H. यह आपका फार्मूला होता था। इस पे रखेंगे और इसकी Degree of Freedom हम लोग निकालेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम लिंक गिनेंगे। अब देखिए एक कंडीशन और आप लोग याद कर लीजिएगा, अगर कहीं पर आपको हैश किया हुआ कुछ दिखे, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यह आपका हैश किया हुआ है। क्या किया गया है? आपका हैश किया गया है। इसी प्रकार से यहाँ पर भी पूरा हैश किया गया है। तो ये जो होता है आपका एक एक लिंक माना जाता है। ये नहीं कि बी से जी आप एक लिंक मानेंगे, जी से सी, ऐसा नहीं। मतलब आप कहेंगे कि एक लिंक यह हो गई और दूसरी लिंक आपकी यह हो गई, तो मान लीजिए टू लिंक मानी जाएंगी पूरी। ठीक है, टू हो गया, ठीक, वन टू आपने निकाल लिया। थर्ड की बात करें तो थर्ड आपकी ये हो गई, ठीक, थर्ड लिंक आपकी ये हो गई, फोर्थ लिंक आपकी ये हो गई, ठीक, फाइव फाइव जो आपका यहाँ हो गया और सिक्स आपका यहाँ हो गया। और ये जो है आपका टोटल जितना हैच है इसके संपर्क में जितने भी आ रहे हैं वो आपका एक ही माना जाएगा। तो एक दो तीन चार पाँच छह, अर्थात इसमें जो एल आ गया वह आपका कितना निकल कर आ गया, छह आ गया। अब बात करें आपके ज्वाइंट्स की, तो जे निकालिए, ज्वाइंट्स निकालिए। तो आइए देखते हैं ज्वाइंट्स आप लोग कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे अगर आप लोग देखें तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, पॉइंट ए पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपका एक लिंक आपका इस साइड में गया है, ठीक, और एक लिंक आपका यहाँ पर गया है, ठीक। और ये जो हैच किया हुआ है पूरा एक ही लिंक तो है, ये मत कहिएगा कि हाँ ई की तरफ भी गया तो एक लिंक, ये नहीं, ए ई और एफ, ए ई और एफ जो है यह आपका केवल एक लिंक है। जब भी कहीं आप देखें हैच किया हुआ कोई पार्ट है उसमें Degree of Freedom ज्ञात करने के लिए पूछ रहा है तो आप ओनली उसको वन लिंक के नाम से जानेंगे, यह कंडीशन आपकी होती है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक बाइनरी ज्वाइंट बना, ठीक, बाइनरी ज्वाइंट यहाँ पर भी बना। इसी तरह आप इस कंडीशन की बात करें पॉइंट बी पे भी, तो यहाँ पर भी वही कंडीशन बन रहा है जो आप जो आपका ए पर बन रहा है, तो यहाँ पर भी आपका क्या हो रहा है, यहाँ पर भी आपका बाइनरी ज्वाइंट हो रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से अगर सी की बात करें, सी पॉइंट पे भी, तो आप यहाँ पर भी देख रहे हैं एक और दो, तो यहाँ पर भी आपका क्या बन रहा है, बाइनरी ज्वाइंट ही बन रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से अगर आप पॉइंट डी की बात करें तो यहाँ पर भी आपका बाइनरी ज्वाइंट ही बन रहा है, आप लोग देख पा रहे होंगे। पॉइंट ई की अगर हम बात करें तो पॉइंट ई पर भी आपका क्या बन रहा है, आपका बाइनरी ज्वाइंट ही बन रहा है, आप यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे। पॉइंट एफ की बात करें तो यहाँ पर भी आपका केवल एक क्या बन रहा है, बाइनरी ज्वाइंट ही बन रहा है। कैसे, एफ से आएंगे तो एक एक एफ आ गया है, ठीक, एक तो ये हो गया, दूसरा आप ए तक आएंगे तो दो ही लिंक तो हुआ, और आप जान रहे हैं कि ए ई एफ टोटल मिलाकर एक ही लिंक है, तो एक लिंक हुआ हो गया और दूसरा लिंक एफ जी हो गया, ठीक है। जी पॉइंट पे आए तो ये भी आपका बाइनरी ज्वाइंट ही बना रहा है, क्योंकि एक लिंक आपका जी सी बी हो गया और दूसरा आपका जी और एफ हो गया, जी एफ, ओके। तो आप अगर ज्वाइंट की बात करें तो बाइनरी ज्वाइंट है, तो बाइनरी ज्वाइंट का मतलब आपका एक एक टोटल गिना जाएगा। तो इसमें ज्वाइंट आपके कितने हो गए गिन लीजिए, एक ज्वाइंट, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, कितने ज्वाइंट हुए आपके इसमें टोटल सेवन ज्वाइंट आपके इसमें हो गए। हायर पेयर इसमें कोई है नहीं, पॉइंट कांटेक्ट होना रहा तो जीरो हो गया, ठीक है। अब आप इस फार्मूले में रखेंगे तो F equal to three, L की value six minus one minus two into seven minus zero, इसको सॉल्व करेंगे तो three into five minus fourteen, तो आपका यहाँ आ गया वन। क्या आ गया, एफ इक्वल टू आपका क्या आ गया, वन आ गया। जब एफ इक्वल टू वन आ गया तो वह क्या होता है, हमने आपको अभी पीछे बताया था कि एफ इक्वल टू वन जब रहे तो आपका लोअर पेयर है काइनेमेटिक चेन के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से यह क्वेश्चन भी आपका सॉल्व होता है। अब इसको हम लूप मेथड से ज्ञात करेंगे। किस मेथड से, अब हम इसको ज्ञात करेंगे लूप मेथड से। तो लूप मेथड से भी इसको हम ज्ञात करते हैं।
मेथड से देखते हैं। पीछे वॉइस जो है थोड़ी स्लो हो, हो गई थी, बट कोई बात नहीं, आप लोग ध्यान से सुन के समझ लीजिएगा, आगे हम समझते हैं। अब इसको हम लूप मेथड से ज्ञात करते हैं। तो लूप मेथड में हमने आपको बताया था कि जो लूप मेथड होता है उसके लिए आपका अलग से फार्मूला यूज किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें आपके लूप मेथड की, तो इसमें दो ही जगह खाली स्पेस दिख रहा है, एक आपका ऊपर दिख रहा है, ठीक, एक आपका ऊपर दिख रहा है और एक आपका यहाँ पर नीचे दिख रहा है, ठीक है। तो इसमें आपके कितने लूप हो गए हैं, लूप मतलब एन की वैल्यू, तो एन इक्वल टू इसमें कितना आ गया, एन इक्वल टू, यहाँ देखिए हम ऊपर लिख रहे हैं, ऊपर सॉल्व इसको कर रहे हैं, आप लोग देख लीजिए, समझ लीजिएगा, ठीक है।
तो एन जो है नंबर ऑफ लूप है, तो एन की वैल्यू आपकी टू आ गई। तो जब लूप मेथड का फार्मूला आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे तो जो लूप मेथड का फार्मूला होता है हमने आपको बताया था एफ इक्वल टू होता है F equal to L minus two N plus one आपका होता है, ठीक है। तो एल की वैल्यू लिंक इसमें जो है आपके टोटल छः हैं यहाँ से, तो एल इक्वल टू छः हो गया, माइनस टू इंटू एन की वैल्यू टू है प्लस वन, ठीक है। तो छः माइनस पाँच इक्वल टू वन, तो इसमें देखिए अभी एफ की वैल्यू आपकी वन आ गई। तो सिंपल तौर पे एक लाइन में अगर आपको सॉल्व करना रहे तो आप ऊपर लिखिएगा by loop method this this this, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, इसके बाद चलिए हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया हुआ है, एक और फिगर यहाँ पे हम देखते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। इस फिगर में सबसे पहले हमें लिंक पता करना पड़ेगा कितने लिंक आपके इसमें हैं, ठीक है। Degree of Freedom सभी क्वेश्चन में ज्ञात करना है, जितने भी क्वेश्चन हम यहाँ पर लिए हुए हैं। ओके, तो सबसे पहले इसको हम Kutz Back's Equation के माध्यम से ज्ञात करेंगे। तो L इक्वल टू लिंक के लिए इसमें कितने हैं, कितने लिंक हैं, ए से भी आपका एक लिंक हो गया, ठीक है, ए से भी आपका एक लिंक हो गया, बी से सी आपका दो हो गया, ठीक, सी से ए आपका तीन हो गया, ठीक। उसके बाद अगर हम बात करें ए से ई बराबर चार, ई से डी पाँच, डी से डी छः, डी से एफ सात, ई से एफ आठ, जी से एफ नौ और बी से जी दस, मतलब टोटल इसमें नंबर ऑफ लिंक जो हो गए वो आपके टेन हो गए, ठीक है। अब नंबर ऑफ जॉइंट्स ज्ञात कीजिए, कितने जॉइंट्स आपके हो रहे हैं। तो इसको देखिए पॉइंट ए पर ध्यान से देखिएगा, इसमें सभी टाइप का क्वेश्चन आपका आ जाएगा। अगर हम पॉइंट ए पर बात करें तो आप देख पा रहे होंगे इसमें कोई हैच वगैरह तो है नहीं कि एक ही दो लिंक माना जाएगा। तो इसमें आप देख पा रहे हैं कि एक लिंक आपकी बी पर गई है, किस पे एक लिंक आपकी बी पर गई है तो एक लिंक हो गई, दूसरी लिंक ई की साइड गई है तो दो लिंक हो गई, तीसरी लिंक आपकी सी पे गई है, मतलब यह आपका क्या हो गया, तीन जा रहा है, मतलब यह आपका हो गया टर्नरी ज्वाइंट। क्या हो गया आपका, यह टर्नरी ज्वाइंट हो गया। इसी प्रकार से अगर हम पॉइंट बी की बात करें, इसी प्रकार से अगर हम आपके पॉइंट बी की बात करें तो पॉइंट बी पर भी तो आप देख पा रहे होंगे तीन लिंक जा रहा है, तो पॉइंट बी पर अगर हम जा रहे हैं तो तीन लिंक यहाँ पर भी जा रहा है, तो यहाँ पर भी आपका क्या हो गया, टर्नरी ज्वाइंट हो गया। इसी प्रकार से अगर हम पॉइंट सी की बात करें तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ से भी तीन लिंक कनेक्ट हो रही हैं, एक आपका डी की तरफ जा रहा है, दूसरा ए की तरफ आ रहा है और तीसरा बी की तरफ आ रहा है, तो यहाँ पर भी आपका टर्नरी ज्वाइंट देखने को मिला।
इसके बाद अगर हम पॉइंट एफ की बात करें, सॉरी पॉइंट ई की बात करें, तो यहाँ पर भी तीन लिंक आपस में मिल रही है, तो ये भी आपका टर्नरी ज्वाइंट हुआ। पॉइंट डी पर भी तीन लिंक मिल रही हैं, तो ये भी आपका टर्नरी ज्वाइंट हुआ। पॉइंट एफ पर भी आपके तीन लिंक मिल रहे हैं, तो ये भी आपका टर्नरी ज्वाइंट हो गया। ठीक है, यहीं पर अगर पॉइंट जी की बात करें तो पॉइंट जी जो है आपका केवल दो ही लिंक मिल रहा है, एक एफ की तरफ जा रहा है, दूसरा बी की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पर आपका बाइनरी ज्वाइंट हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से चलिए हम अब जॉइंट्स की बात करते हैं। तो टर्नरी ज्वाइंट पहले देखिए कितने हो रहे हैं, तो एक टर्नरी ज्वाइंट, ठीक, दो टर्नरी ज्वाइंट, तीन, चार, पाँच, छः, तो कितने बच्चे हैं आपके ज्वाइंट? छः आपके हो गए टर्नरी ज्वाइंट, छः आपके टर्नरी ज्वाइंट हो गए, प्लस वन आपका हो गया बाइनरी ज्वाइंट, छः टर्नरी ज्वाइंट और वन बाइनरी ज्वाइंट। अब आपको हमने पीछे बताया था कि एक टर्नरी ज्वाइंट इक्वल टू होता है टू बाइनरी ज्वाइंट के। ठीक है, और हम सब कुछ जो Degree of Freedom जॉइंट्स में ज्ञात करते हैं वह बाइनरी ज्वाइंट में ही हम ज्ञात करते हैं, पता करते हैं। ठीक है, तो six into two binary joint plus one binary joint बराबर आपके टोटल नंबर ऑफ जॉइंट्स जो हो गए वो आपके कितने हो गए थर्टीन, अर्थात जे की वैल्यू आपकी आ गई तेरह। कोई इसमें हायर पेयर है नहीं तो एच की वैल्यू आपकी यहाँ पर आ जाती है जीरो। अगर हम बात करें Degree of Freedom की तो Degree of Freedom निकाल लीजिए। एफ इक्वल टू फार्मूला होता है three L minus one minus two J minus H. Value put करेंगे तो थ्री, एल की वैल्यू आ गई ten minus one minus two into joint की वैल्यू थर्टीन माइनस जीरो, तो ज्ञात करेंगे तो इसमें आ जाएगा twenty seven minus twenty six, अर्थात एफ की वैल्यू आ गई इसमें वन। कितनी आ गई? एफ की वैल्यू इसमें आ गई वन। ठीक है, तो Degree of Freedom इस फिगर का कितना आ गया? वन आ गया। अब हम इसको निकालते हैं बाई Loop Method से। यह जो निकाला आपने वह Kutz Back's Equation से निकाला। अब हम बाई Loop Method से निकालेंगे। किससे? Loop Method के माध्यम से इसकी हम Degree of Freedom निकालेंगे। तो कितने लूप बन सकते हैं? यहाँ पूरा स्पेस है तो एक लूप बना, यहाँ पूरा स्पेस खाली है दो, यहाँ भी पूरा लिंक में पूरा स्पेस खाली है तीन, और यहाँ पर टोटल आपका चार। तो एन अर्थात नंबर ऑफ लूप जो हो गए वह कितने हो गए? चार। फार्मूला पुट करिए तो एफ इक्वल टू होता है L minus two N plus one. ठीक है, एल की वैल्यू आपकी इसमें टेन दी गई है, minus two into four plus one, ज्ञात करेंगे तो टेन माइनस नाइन अर्थात वन। तो इस माध्यम से भी आप देख पा रहे होंगे कि एफ की वैल्यू जो आ रही है वह वन आ गई है। तो इस प्रकार से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं।
यहीं पर अगर हम आपसे और थोड़ा बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके लिए होमवर्क रहेगा, आप इसको सॉल्व करके आंसर आप ज़रूर बताइएगा, कमेंट में आप लोग अपना आंसर ज़रूर कीजिएगा। पहले इसमें हम आपको बता देते हैं कि कितने कितने जॉइंट्स हैं। तो हमने आपको बताया था, एक कंडीशन बताया था कि जब भी आपकी फिक्स की बात करें, जब भी आपसे फिक्स की बात करें तो उसको हमेशा एक ही लिंक माना जाता है। जैसे कि ये देखिए टोटल आपका क्या है, ये तो फिक्स है नहीं मान लीजिए, लेकिन इस टाइप का अगर कहीं पर दिखे तो आपका वह एक लिंक माना जाएगा, ठीक है, और ये एक लिंक आपका ये माना जाएगा। चलिए हम इसमें सब बता दे रहे हैं, आप लोग वैल्यू निकाल कर बताइएगा और ये बताइएगा कि यह कौन सा शेप बनेगा, स्ट्रक्चर, फ्रेम और कांस्टेंट चेन क्या बनेगा, आप इसको बताइएगा। और हाँ, और यहाँ पर हम बताना ये चाहते थे इस टाइप के क्वेश्चन में कि अगर फिक्स किया रहे तो आप कैसे निकालेंगे। तो देखिए जब भी फिक्स रहे, वह कहीं पर भी फिक्स किया रहे तो आप उसको एक ही लिंक मानेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर हम नामकरण कर लें A B C D E F G, ठीक है, तो ये देखिए पॉइंट ए फिक्स है और पॉइंट जे भी फिक्स है, तो केवल हम इसको एक लिंक गिनेंगे। क्या? एक लिंक गिनेंगे, ठीक है, एक जॉइंट भी इसको हम गिनेंगे, एक जॉइंट भी इसको हम गिनेंगे, ठीक है, केवल एक ही जॉइंट। तो नंबर ऑफ जॉइंट इसमें अगर हम बात करें, पहले नंबर ऑफ लिंक निकाल लीजिए। तो इसमें नंबर ऑफ लिंक आपने ज्ञात करेंगे तो आपका नंबर ऑफ लिंक इसमें कितना है, एक लिंक आपका यह हो गया, ठीक है, दो लिंक हो गया, यह आपका तीन हो गया, यह आपका चार हो गया, यह आपका पाँच हो गया, इसमें यह आपका छः हो गया। तो नंबर ऑफ लिंक आपके छः हो गए। नंबर ऑफ जॉइंट्स की अगर बात करें तो नंबर ऑफ जॉइंट्स इसमें आपके कितने आ रहे हैं, तो आप गिनेंगे इसमें तो नंबर ऑफ जॉइंट्स आपके आ गए। तो नंबर ऑफ जॉइंट्स आप सिंपली तौर से गिन लीजिए, एक जॉइंट आपका यहाँ पर है, दो जॉइंट, तीन जॉइंट, चार जॉइंट, पाँच जॉइंट, यहाँ बीच में आपका छः जॉइंट और आपका ये जी पॉइंट पे सात जॉइंट, अर्थात नंबर ऑफ जॉइंट्स आपके सेवन आ गए। अब यहाँ पर देखिए आपको थोड़ा सा यही कंफ्यूजन होगा, जो ए और जे पॉइंट हैं वो दोनों फिक्स पॉइंट हैं, ठीक है, तो इन दोनों को एक ही लिंक के माध्यम से जाना जाता है और जॉइंट्स आपके इसमें दो हो गए हैं, ठीक है। और इस टाइप का क्वेश्चन आपको भी हमने पीछे बताया था, शायद पहला ही क्वेश्चन था। अब इसकी Degree of Freedom आप ज्ञात कीजिए तो क्या होगा, थ्री जे की एल की value six minus one minus two into J minus H की वैल्यू जीरो है। तो इसको ज्ञात करेंगे तो फिफ्टीन माइनस फोर्टीन बराबर आपका यह वन आ जाएगा, एफ की वैल्यू आपकी वन आ गई, ठीक है। अब इसको हम यहीं पर Loop Method के माध्यम से भी सॉल्व कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या Loop Method भी सही है। तो एक लूप दो लूप, अर्थात इसमें अगर आप बात करें एन अर्थात नंबर ऑफ लूप जो है वह टू है, तो एफ ज्ञात कीजिए। एफ जो होता है Loop Method में फार्मूला होता है, बताया था हमने, बता भी रहे हैं, L minus two N plus one, ये तो होता है। एल की वैल्यू सिक्स है, minus two into two plus one.
एन की वैल्यू नंबर ऑफ लूप टू ही तो है, तो सिक्स माइनस फाइव अर्थात वन। तो इस मेथड से भी एफ की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, वन आ गई। तो यह आपका क्या हो गया, जब भी आपका वन आता है तो आपका अन वह आपका काइनेमेटिक चेन या लोअर पेयर के नाम से जाना जाता है। ओके, तो इस टाइप के सभी क्वेश्चन अगर कहीं पे पूछे जाते हैं, कोई भी पूछे तो आप लोग सॉल्व करके जरूर आइएगा। अब यहीं पर अगर हम बात कर लेते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की, जितने भी टाइप के क्वेश्चन आपके यहाँ पे पूछे जा सकते हैं सभी टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर हमने लिया हुआ है। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपसे कभी-कभी पूछा जाता है, तो इसको भी हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए कह रहा है कि Degree of Freedom ज्ञात कीजिए, अर्थात एफ की वैल्यू आपसे पूछा हुआ है। तो इसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि जॉइंट्स कितने हैं, लिंक कितने हैं, इसको देखते हैं। इसमें तो कहीं पर आपका लूप तो बनेगा नहीं, क्योंकि आपका यहाँ पर स्लाइडिंग पेयर लगा हुआ। कौन सा पेयर, स्लाइडिंग पेयर है, तो यहाँ पे Loop Method अप्लाई होगा ही नहीं। तो चलिए हम पहले इसमें लिंक गिनते हैं। तो एल आप लोग कितने पा रहे हैं इसमें, एल आप देख रहे हैं कि एल जो है आपका स्लाइडिंग पेयर में भी एक होता है, पता ही है। तो यहाँ पर भी आपका नीचे भी स्लाइड पेयर लगा हुआ है, ठीक है। चलिए हम गिनना शुरू करते हैं। एक आपका यहाँ स्लाइडिंग पेयर का हो गया एक, यह आपका हो गया दो, ठीक, यह आपका हो गया तीन, यह आपका हो गया चार, और यहाँ पर आपका स्लाइडिंग पेयर लगा हुआ। ध्यान दीजिए, ये, ये मत समझिए ये फिक्स है, ये आपका स्लाइडिंग पेयर लगा हुआ है, ठीक है, स्लाइडिंग पेयर लगा हुआ। आप इसको फिक्स मत समझिएगा, ये आपका क्या है, स्लाइडर का काम कर रहा है। क्या कर रहा है आपका, स्लाइडर का काम कर रहा है, इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा, नहीं तो आप पता चले इसको फिक्स मान कर आ जाइए और क्वेश्चन आपका गलत हो जाए। जब भी आपका शेप साइज के रूप में दिया रहे तब समझे वह फिक्स है, बट अगर आपको दिया रहे इस टाइप का तो आपका वह स्लाइडिंग पेयर नाम से जाना जाएगा। तो आप यहाँ पर लिख दीजिएगा स्लाइडिंग पेयर, ठीक है। तो नंबर आप लेंगे आपके इसमें, इसमें कितने हो गए, फाइव हो गए। अब जॉइंट्स की बात करें या जिसे आप बोलते हैं लोअर पेयर, तो इस कितने हैं इसमें, इसको चलिए हम गिनते हैं। जॉइंट्स आप देखिए गिनिए, एक जॉइंट आपका यहाँ हुआ, दो जॉइंट हुआ, दो जॉइंट हुआ, यहाँ पर आपका तीन जॉइंट हुआ, एक दो तीन हो गया, ठीक है, एक दो तीन आपका यहाँ से हो गया, ठीक, एक दो तीन, ठीक है। उसके बाद आपका एक यहाँ पर देखिए स्लाइडिंग में यहाँ पर देखिए चार हुआ, चार हुआ ना, एक दो तीन चार हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से आपका एक जो है आपका यहाँ पर होता है, ठीक है। तो टोटल आपके कितने हो गए, पाँच। टोटल नंबर ऑफ जॉइंट्स देखिए इसमें चार टर्निंग जॉइंट हैं, चार इसमें आपके टर्निंग जॉइंट हैं, आप, आप उसे बाइंडिंग जॉइंट कह सकते हैं, ठीक है। तो चार आपके इसमें कैसे हुए, एक जॉइंट, दो ज्वाइंट, तीन ज्वाइंट, ठीक है, और आपका एक यहाँ से फिक्स ज्वाइंट होता है। पूरा फिगर आपका बना नहीं है, बनता है तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी तक आपने देखा था जो भी फिक्स किया जा रहा था वह एक एंगल पे होते थे, जो शेप पीछे आपको बताए थे हमने, लेकिन इस टाइप के फिगर में स्लाइडिंग का अलग जोड़ा जाएगा, टर्निंग का अलग जोड़ा जाएगा, बाइंडिंग वगैरह जो कुछ सब अलग अलग जोड़ा जाता है, ठीक है। तो इसमें चार टर्निंग ज्वाइंट हैं प्लस एक आपका स्लाइडिंग पेयर है, ठीक है। तो टोटल आपके पांच ज्वाइंट आपके यहाँ से निकल कर आ जाएंगे। तो जे की वैल्यू फाइव आएगी, एच की वैल्यू इसमें भी कुछ है नहीं तो जीरो हो जाएगी, एफ की वैल्यू आप लोग निकाल लीजिएगा तो three L minus one minus two J minus zero, तो ज्ञात करेंगे आप लोग तो ट्वेल्व माइनस टेन अर्थात एफ की वैल्यू टू आ जाएगी, ठीक है। देखिए एक स्लाइडिंग पेयर है तो एक जॉइंट आपका यहाँ पर हो गया, ठीक है, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, तो टोटल आपके यहाँ पे कितने ज्वाइंट हो गए, पांच ज्वाइंट आपके यहाँ से गिन लिए गए हैं, ठीक है। कुछ लोगों को थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा होगा, तो चलिए हम मान लेते हैं स्लाइडिंग पेयर आपका ऊपर दिया हुआ, तो एक आपका स्लाइडर भी कहीं ना कहीं तो ज्वाइंट होता होगा, कहीं ना कहीं एक स्लाइडर है ही और उसको एक लिंक के माध्यम से जोड़ा हो गया है। उसी प्रकार से आपका यहाँ पर भी होता है, लेकिन स्लाइडिंग पेयर हमने केवल ऊपर वाले को माना है, इसलिए यहाँ पर आपके टोटल फाइव ज्वाइंट माने गए हैं, ठीक है। तो एफ की वैल्यू यहाँ से टू आपकी आ गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक देखते हैं, उसी टाइप का है, कोई कन्फ्यूजन उस क्वेश्चन में रहा होगा तो इस क्वेश्चन में आप लोग अपना कन्फ्यूजन दूर कर लीजिएगा। इसको यहाँ से मिला लीजिए, ठीक, इसको ज्ञात करते हैं कैसे आपका निकाला जाएगा। सबसे पहले हम लिंक को गिनते हैं, ठीक है। देखिए लिंक पहले गिनते हैं तो एक लिंक आपकी, सबसे पहले हम लिंक को गिनते हैं तो टोटल लिंक इसमें कितने हैं, लिंक आप लोग गिनिए, वन हो गया आपका, ठीक, वन आपका यहाँ हो गया, ठीक है, ये आपका हो गया टू, वन के बाद टू हो गया। और हमने बताया था पीछे कि जो जब दो पॉइंट फिक्स पॉइंट रहते हैं तब तो उनको एक ही लिंक माना जाता है, ठीक है। तो आपका एक जो लिंक आपका है वो इधर है, ठीक है, तो आपका यह तीन हो जाएगा, ठीक। और एक जो आपका इस साइड में जो स्लाइडर वाली लिंक रहेगी, ये तो थ्री डी में जब आप लोग देखते हैं तो आपको दिखता है एक स्लाइडर वाली लिंक होगी, ठीक है, जो आपकी स्लाइडर में अंदर लगी हुई है, तो आपका यहाँ से चार लिंक हो गया, तो एल इक्वल टू आपका आ गया four, L equal to four, अर्थात इसमें नंबर ऑफ लिंक कितने आ गए हैं, फोर आ गए हैं। बात करते हैं नंबर ऑफ ज्वाइंट की, तो ज्वाइंट कितने होंगे, तो नंबर ऑफ ज्वाइंट आप कैसे ज्ञात करेंगे, एक ज्वाइंट तो आपका यहाँ पर है, ठीक, एक आपका यहाँ पर है, तो एक ज्वाइंट आपका यहाँ पर हो गया, ठीक है, एक ज्वाइंट आपका यहाँ पर आ जाता है।
उसके बाद हम आते हैं सीधे स्लाइडिंग पेयर पे। यहाँ पे तो यहाँ पर आप कितने ज्वाइंट देख पा रहे हैं, यहाँ पर कितने ज्वाइंट आपको दिख रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सीधे सीधे आपका टर्नरी ज्वाइंट हो रहा है। कैसा ज्वाइंट? यहाँ पर आपका टर्नरी ज्वाइंट हो रहा है। कैसे? देखिए ये आपका ज्वाइंट है, ठीक है। तो आपका एक ज्वाइंट देखिए इस साइड जा रहा है, एक ज्वाइंट आपका इस साइड जा रहा है, दो ज्वाइंट तो सीधे दिख रहे हैं और एक ज्वाइंट जो होता है वो आपका स्लाइडर का होता है, जो आपका ऊपर नीचे हमेशा मूव अप डाउन अप डाउन करता रहता है। तो दो रहता है तो बाइनरी, तीन होता है तो आपका टर्नरी। तो यहाँ पर टर्नरी ज्वाइंट हो गया, ठीक है। और एक ज्वाइंट आपका यहाँ पर है, ये भी आपका बाइनरी ज्वाइंट बोलते हैं, ठीक। तो टोटल ज्वाइंट्स कितने हो गए, तो आप लिखेंगे एक ternary joint plus two binary joint. तो एक टर्नरी ज्वाइंट इक्वल तो होता है टू बाइनरी ज्वाइंट, और यहाँ पर टू बाइनरी ज्वाइंट पहले से है, तो नंबर ऑफ ज्वाइंट्स जो होंगे वो आपके टोटल फोर हो जाएंगे। एच इसमें कोई है नहीं तो जीरो। एफ की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो three L minus one minus two J minus H तो जीरो, तो यहाँ nine minus eight equal to one, ठीक है। तो यहाँ पर Degree of Freedom की वैल्यू वन आ गई, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो जब भी आपका स्लाइडिंग पेयर हो रहा होगा तो वहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक लिंक भी होगा और एक अलग से ज्वाइंट भी आपका ऐड होगा इस टाइप के क्वेश्चन में। तो गाइस इतने टाइप के क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जा सकते हैं, तो आपने सभी क्वेश्चन अच्छे प्रकार से समझ लिया होगा या आसाम करते हैं। और हम यही कहना चाहेंगे कि आप लोग अच्छे से स्टडी कीजिए और बाकी जो भी टॉपिक बचे हुए हैं हम उन सबको कवर करने का प्रयास करेंगे। एग्जाम आपके नज़दीक आ चुके हैं, आप लोग हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा। एग्जाम टाइम में Telegram पर आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी प्रोवाइड की जाती है। और जितने भी स्टूडेंट अभी तक हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किए हैं वो लोग प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, कोर्स को परचेज कर लें। बहुत कम प्राइस में सारे नोट्स आपको दिए जा रहे हैं और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दें।